अगर Surya ki Rekha शुक्र पर्वत से निकलते हुए इस तरह आगे जाती है या फिर खंडित होते हुए इस तरह से आगे बढ़ रही हो, या फिर Surya ki Rekha में इस तरह का द्वीप बन जाए और बुध पर्वत में किसी भी तरह का क्रॉस बनता हो या फिर सूर्य का पर्वत दबा हुआ हो, ज़्यादा विकसित ना हो, तो ऐसी अवस्था में ऐसा सूर्य जो है शुभ फल प्रदान नहीं करता। ऐसे लोगों को रक्तचाप, क्रोध, दुराचरण करने वाला होता है, यानी ऐसे लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है, ये किसी भी बात पे झगड़ने लग जाते हैं। आंखों का रोग माता-पिता के लिए ये अशुभ होता है। ऐसे लोगों को कोर्ट कचहरी के भी चक्कर काटने पड़ सकते हैं, मुकदमेबाजी की भी स्थिति बन सकती है। साथ में अगर शनि में इस तरह का क्रॉस बन जाए तो ऐसे लोगों के ऊपर लंबा केस चलता है।